Welcome to Sharmas World guys. आज हम अपनी वीडियो में बात करेंगे कि हम अपने बच्चों को कैसे कोरोना की थर्ड वेव से बचा सकते हैं। हम सभी जानते हैं कि जहाँ जहाँ COVID का सेकेंड वेव आया, जिसे कि हम DELTA VARIANT के नाम से जानते हैं, उसने हम सबको कितना हिला के रख दिया। DELTA VARIANT ने मोस्टली 35 टू 65 एज ब्रैकेट के पीपल को अफेक्ट किया था और हम सभी जानते हैं कि एक रिसेंट स्टडी के अकॉर्डिंगली ये बताया जाता है कि स्पेशली इंडिया में हर एक थर्ड पर्सन को इससे अफेक्ट हुआ था, चाहे वो माइल्ड हो, चाहे वो मॉडरेट हो और चाहे वो सीवियर हो। अभी रिसेंटली डब्ल्यू एच ओ के एक बुलेटिन में उन्होंने बताया कि एक इसका भी विगरस फॉर्म डेवलप हो रहा है जिसका नाम है DELTA PLUS VARIANT, और उनकी स्टडी के अकॉर्डिंग उनका ये मानना है कि ये वेरिएंट जो है इंडिया में स्पेशली सितंबर या अक्टूबर के आसपास हिट करेगा। अभी उनकी रिसेंट स्टडी के अकॉर्डिंग ये पता चला है कि ऑलरेडी 92 कंट्रीज़ में ये DELTA PLUS VARIANT पाया जा रहा है। तो हमारा मेन कंसर्न है कि ये DELTA PLUS VARIANT अगर हमारे बच्चों को अफेक्ट करेगा तो हम अपने बच्चों को इससे कैसे प्रोटेक्ट कर सकते हैं। तो आज हम इसी टॉपिक पे 10 ऐसे पॉइंट्स को कवर करेंगे जिससे हम अपने बच्चों को इस Third wave of COVID से बचा सकें। तो आइए शुरू करते हैं। हमारा, हमारा सबसे पहला और सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट है keep checking the corona numbers. आपको कंटिन्यू ये नंबर्स जो हैं उनको स्टडी करना है, उनको जानना है कि किस रीजन में, किस, किस सिटी में, किस एरिया में कोरोना के नंबर सबसे ज़्यादा पाए जाते हैं। अगर आप इन नंबर्स को मॉनिटर करते रहेंगे कि किस एरिया में, किस सिटी में ये नंबर्स हाई पाए जा रहे हैं, तो आप उन सिटीज़ को विज़िट करने से अवॉइड कर सकते हैं। एक स्टडी के अकॉर्डिंग ये माना गया है कि DELTA PLUS VARIANT जो है वो ट्वाइस नहीं, थ्राइस नहीं, up to 6 to 8 times fast spread करेगा। तो आपको अपने आसपास या अपनी, अपने एरिया में, रीजन में या कंट्री में जहां आप रहते हैं, आपको एक कंटिन्यू मॉनिटर करना है कि जिन सिटीज़ में, जिन एरियाज़ में COVID के नंबर हाई पाए जा रहे हैं, आप उन एरियाज़ को विजिट करने से बचें। हमारा इसी में दूसरा पॉइंट है teach COVID appropriate behaviour to our kids. So इसमें आप अपने बच्चों को बात करके या उनको ऐसे गाइड करके या उनको सिखाइए कि आपको COVID के एटमॉस्फेयर में आपको उससे कैसे डील करना है, आपको उनको बेसिक हाइजीन सिखाना है, लाइक आपको हैंड वॉश कंटिन्यू करने, अगर आप बाहर गए हैं, आप अगर किसी को, किसी सरफेस को टच कर रहे हैं तो आपको, आपको, आपको आके वापस अपने हैंड्स को सोप से 20 सेकंड्स तक हैंड वॉश करना है। आप इसको एक फनफुल वे से बना सकते हैं। आप अपने बच्चे के साथ खड़े हो जाइए और उनको बोलिए कि काउंट 20, तो आपके बच्चे वो 20 तक काउंट करेंगे और कंटिन्यू हैंड वॉश करेंगे। तो एक गुड लर्निंग वे भी हो गया और उनको एक जनरल आपने, अम, हाइजीन का एक स्टेप भी सिखाया। तो इस ऐसे फॉलो करके आप अपने बच्चों को एक अच्छा, आप उन्हें कंटिन्यू सिखा सकते हैं कि don't touch your hand to the mouth, sneeze in your elbow. तो ये सब एक जनरल हैबिट्स हैं। हाइजीन लेवल को कैसे मेंटेन करना है। अगर आप स्नीज़ कर रहे हैं तो आप अपनी, आप टिश्यू पेपर का यूज़ कर रहे हैं तो as soon as you use the tissue paper check it in the bin. तो आप ये सब जनरल प्रैक्टिसेस जो है अपने बच्चों को पहले ही सिखाना शुरू कर दीजिए, जिससे कि बच्चा पहले ही रेडी हो जाएगा और उसे पता होगा कि इसे कैसे डील करना है।
हमारा थर्ड टॉपिक है keep their vaccination up to date. अपने बच्चे का vaccination chart as per their age brackets उनको उसको कंटिन्यू फॉलो करते रहिए। हम क्या करते हैं, हम ये मानते हैं कि हम लॉकडाउन में हैं या कोविड है आसपास या हॉस्पिटल्स विजिट करने से हमें डर लगता है, तो आप ऐसे केस में अपने डॉक्टर से कंसर्न कीजिए, पेडिट्रिशियन से कंसर्न कीजिए, एक स्पेशल अपॉइंटमेंट अरेंज कीजिए और उसके अकॉर्डिंग अपने बच्चे का सारा वैक्सीनेशन अप टू डेट रखिए। इससे आपके बच्चे में जो एंटीबायोटिक्स बन रही हैं ये उससे फाइट करने में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होती हैं। तो आपका ये मेन ध्यान रखना है कि आपको अपने बच्चे का वैक्सीनेशन जो है वो अप टू डेट रखना है। इसी में हमारा फोर्थ पॉइंट आता है ब्रेस्ट फीडिंग। सो तो ब्रेस्ट फीडर्स मॉम, उनका मेन कंसर्न जैसे जैसे हमारे आसपास कोविड इवॉल्व हो रहा है या जैसे जैसे हम कोविड के एनवायरनमेंट में अडेप्ट करते जा रहे हैं अपना लाइफस्टाइल, वैसे वैसे मोस्टली जो ब्रेस्ट फीडिंग मॉम होती है उनका मेन कंसर्न होता है कि should I wean off my baby from breast feeding. आपको ऐसा बिल्कुल नहीं करना है क्योंकि जो बिल्कुल छोटे बच्चे हैं, जो इन्फेंट स्टेज पे हैं, उनको उनके अंदर सबसे बेस्ट थिंग है ब्रेस्ट फीडिंग करवाना, क्योंकि ब्रेस्ट फीडिंग के अंदर जो जितने कंपोनेंट्स और न्यूट्रिएंट्स पाए जाते हैं ये उनके बच्चे की बॉडी में जाके उनकी उनको उनके इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करते हैं, उनकी बॉडी में जितने एंटीबायोटिक्स या प्रोबायोटिक्स बनाते हैं ये आपके बच्चे को किसी भी तरह के वायरस, फ्लू, इन सबसे, बैक्टीरियाज, इन सबसे फाइट करने में सबसे हेल्पफुल होते हैं। तो आपको इस केस में specially when COVID is around आपको बच्चों को जितना हो सके उतना ब्रेस्ट फीड करवाइए, आपको उनको वीन ऑफ करवाने का कोई ज़रूरत नहीं है। इसी में हमारा फिफ्थ पॉइंट आता है taking care of your kids immunity. So immunity से यहाँ पे मतलब है कि बच्चों की लाइफस्टाइल में चाहे वो फिज़िकल हो या वो उनके डाइट रिलेटेड प्लान हो, आपको उनके इम्यूनिटी पे एक स्पेशल ध्यान रखना है। आपको अपने बच्चे की डाइट में ऐसे फूड्स, ऐसे ऐसी चीज़ें लानी हैं जिससे आपके बच्चों की बॉडी में इम्यून सिस्टम और स्ट्रॉन्ग हो सके और बच्चा उसे किसी भी तरह के वायरस से फाइट करने में और स्ट्रॉन्ग हो सके। ऐसा पाया जा रहा है कि जब कोविड अराउंड है हमने और हमने अपने बच्चों के लाइफस्टाइल को इंडोर बना दिया है, क्योंकि हमारे माइंड में फियर है कि हम बाहर नहीं जा सकते, बाहर जाएंगे तो हमारे हमें कोविड होने के चांसेस ज़्यादा हैं। तो ऐसे में जितना हम बड़े स्ट्रेसफुल फील करते हैं, बच्चे भी उतना ही ज़्यादा स्ट्रेस और एंजाइटी फील करते हैं, लेकिन उनके बताने का एक्सप्रेशन, जेस्चर करने का वे अलग होता है। हमें समझ नहीं आता कि बच्चा इतना एंशियस, इतना इमोशन, एंगर क्यों शो कर रहा है, लेकिन वो एक उनका तरीका है हमें शो करने का कि उन्हें भी एंजाइटी, उन्हें भी स्ट्रेस फील हो रहा है। तो अगर आप अपने डे में से at least thirty minutes to one hour निकालें और उनके साथ भले सिट डाउन और चाहे अपने घर के ही आसपास, घर के अंदर ही उनके साथ कोई ऐस प्लेफुल एक्टिविटी, चाहे वो फिजिकल हो चाहे वो सिट डाउन हो, आप प्रेफर कीजिए कि उनके साथ फिजिकल एक्टिविटी इन्वॉल्व कर सके। तो आप अपने बच्चे को थोड़ा टाइम देंगे तो आपका बच्चा लेफ्ट अलोन फील नहीं करेगा और उन्हें ऐसा नहीं लगेगा कि ये इन्वायरमेंट एक नया इन्वायरमेंट है।
तो आपको बहुत ध्यान रखना है कि अपने बच्चे की इम्यूनिटी पे कैसे वर्कआउट किया जा सके। हमारा नेक्स्ट टॉपिक है शेयरिंग एंड कॉन्टैक्टिंग हैबिट। आप सब जानते हैं कि हमारे घर में हम मॉम, डैड, दादू, दादी, नानू, नानी जो भी आपके घर में रहते हैं, हम सभी हम अपने बच्चे से कितना एसोसिएट होते हैं, कितना उन्हें प्यार करते हैं और हम चाहते हैं कि हम जो हम कभी-कभी प्यार में आके हम जो ईट कर रहे हैं हम उसी स्पून से अपने बच्चे को खिला दिया, हम जिस ग्लास में पानी पी रहे हैं उसी ग्लास में बच्चे को पिला दिया। लेकिन जब कोविड अराउंड है आपको अपने बच्चे को भी ये आदत सिखानी है और आपको खुद भी ये अपने लाइफ में अडेप्ट करना है कि हमें ये शेयरिंग और फिजिकल कॉन्टैक्ट्स की हैबिट्स को as less as we can हमें बनाना है। क्योंकि हम क्या करते हैं, अपने बच्चे को कडल कर दिया, उसे किसी कर दिया, अपने थिंग्स को उनसे शेयर कर दिया, तो ऐसे में आपको ये स्टॉप करना है। जितना ये वायरस बड़ों को अफेक्ट करता है, अगर यही आप अपने बच्चों में उनसे फिज़िकल कांटेक्ट करके या अपना ही खाया हुआ या पिल पिया हुआ चीज़ उनको शेयर करेंगे तो ये वायरस उनमें भी उतने ही स्प्रेड होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो आप एक जनरल हैबिट भी उनके लिए बना दीजिए कि उन्हें भी अपने आसपास किसी को भी किस कडल नहीं करना है या जो आप खा रहे हैं या पी रहे हैं उसी सेम स्पून और उसी सेम ग्लास से उनको नहीं शेयर करना है। तो ये एक हैबिट आपके बच्चे को third wave of corona virus से प्रोटेक्ट कर सकती है। ओबेसिटी इन बेबीज़। सो ऐसा माना गया है कि जिन बच्चों में ओबेसिटी की प्रॉब्लम है, जो मोटापे के शिकार हैं, उन बच्चों को कोरोना वायरस होने के चांसेस ज़्यादा हैं एज़ कंपैरिजन टू द एक नॉर्मल बेबी। अगर आप जानते हैं कि आपका बच्चा थोड़े ओबीस कैटेगरी में आता है तो आप अभी से ही अपने बच्चे की ओबेसिटी पे वर्कआउट करना स्टार्ट कर दीजिए, सो दैट कोरोना वायरस की एक्सपेक्टेशन जो मानी गई है उसे हिट होने से पहले ही आप अपने बच्चे की हेल्थ पे वर्क कर सकें। हमारा नेक्स्ट पॉइंट है विटामिन डी इंटेक। सो जहाँ ऐसा देखा गया है कि मोस्ट ऑफ द कंट्रीज़ में जहाँ हम वर्क फ्रॉम होम कर रहे हैं, हमारे बच्चे स्कूल्स एंड डे केयर्स नहीं जा सकते हैं, हम घर पर ही हैं, हम पार्क्स में बाहर आउटसाइड एरियाज़ में जाना प्रेफर नहीं कर रहे हैं due to the fear of corona virus in mind, तो ऐसे में हमें हमारी बॉडी में एक डेफिशिएंसी ऑफ विटामिन डी पाई गई है। ऐसा देखा गया है कि हम हमारी बॉडी में विटामिन डी का इंटेक बहुत लेस होता जा रहा है और आप सब जानते हैं कि एक बच्चे की ग्रोथ के लिए विटामिन डी का बॉडी में होना कितना ज़्यादा एसेंशियल है। आप अपने बच्चे के फूड में ऐसे इंक्लूड कर सकते हैं जिसमें बच्चा विटामिन डी रिच फूड ले सकता है, जैसे कि मशरूम हो गया, सालमन हो गया, एग योक हो गया, घी हो गया। अगर आप आ, किसी हाई फ्लोर्स पे रहते हैं और अगर आपके पास बालकनीज़ हैं तो आप अपने बच्चे को कम से कम आधा घंटा बालकनी में लेके जाइए, उसे सन जितना ज़्यादा हो सके सन में रखने की कोशिश कीजिए, सो दैट आपको और आपके बेबी को इनफ विटामिन डी प्रोवाइड हो सके और आप आपकी बॉडी में विटामिन डी की डेफिशिएंसी नहीं देखी जाए। नेक्स्ट पॉइंट है कीप मॉनिटरिंग द सिम्टम्स. अगर आपको ऐसा लगता है कि आपके बच्चे को नॉर्मल फ्लू या या कोल्ड एंड कफ का प्रॉब्लम हो रहा है तो आप उसे कीप कंटिन्यू मॉनिटर करते रहिए। आपको कम से कम थ्री टू फाइव डेज़ उसको कंटिन्यू मॉनिटर करना है। ऐसा पाया गया है कि कोविड के थ्री स्टेजेस होते हैं, माइल्ड, मॉडरेट और सीवियर। हम इस पर एक अलग वीडियो भी बनाएंगे जिसमें डिस्कस करेंगे कि हम कैसे इन थ्री टॉपिक्स को माइंड में रख के उनको कैसे मॉनिटर करके इन इसको कैसे डिफरेंट स्टेजेस पे डील कर सकते हैं। लेकिन आज इस टॉपिक पे हम बात करेंगे कि आपको कंटिन्यू ये देखना है कि बच्चे में क्या सिम्टम्स पाए जा रहे हैं। अगर ये नॉर्मल फ्लू है या बच्चे को सोर थ्रोट है या फीवरिश है तो आप जनरल अपने फ़ोन पे ही डॉक्टर से डिस्कस करके एक जनरल मेडिकेशन आप स्टार्ट कर सकते हैं। अगर ये सिम्टम्स नॉर्मल फ्लू सिम्टम्स से बढ़कर थोड़े सीवियर होते हैं तो अगर आप आप कंटिन्यू अपने डॉक्टर से कंसर्न कीजिए और एज सुन एज अगर आपके डॉक्टर को लगता है कि आपके बेबी को असिस्टेंस की ज़रूरत है तो आप इमीडिएटली अपने बच्चे को हॉस्पिटल लेके जाइए, उसमें किसी भी तरह की देर मत कीजिए। हमारा नेक्स्ट टॉपिक है गेट वैक्सीनेटेड। सो इसमें क्या है, आपको एक जो गवर्नमेंट ने डेडलाइन दी है स्पेशली इन इंडिया कि सितंबर एंड से पहले पहले आपको कोविड की दोनों जैब्स, दोनों वैक्सीनेशंस लग जानी चाहिए। तो आपको ये मेक श्योर करना है कि आपको और आपके घर में जितने भी एडल्ट हैं उनको कोविड की दोनों वैक्सीनेशंस एंड ऑफ सितंबर से पहले वो लग जानी चाहिए, सो that अगर आपका बॉडी इम्यून होगा, आपको less chances of getting this COVID virus होंगे, तो आप उतना ही लेस चांसेस अपने घर में लेकर आ रहे हैं अपने बच्चों को पास ऑन करने के लिए। तो आपको ये मेक श्योर करना है कि आप अपने वैक्सीनेशन को by end of September specially India जो गवर्नमेंट ने डेडलाइंस दी हैं, आपको दोनों कोविड जैब्स, दोनों कोविड वैक्सीनेशंस कंप्लीट लग जाने चाहिए। इसमें आई थिंक थ्री ऐसी कैटेगरीज है जिसमें आप कोविड का जैब नहीं ले सकते। अगर आप प्रेग्नेंट हैं, आप अपने डॉक्टर से कंसर्न कीजिए कि आप कोविड का इंजेक्शन लेने के लिए एलिजिबल हैं या नहीं। अगर आप अंडर 18 कैटेगरीज में आते हैं, अगर आपके घर में कोई 18 साल से छोटा है तो आप इस इससे एग्जाम्प्ट हैं। जिन लोगों को कोविड हुआ है और जिन्हें अभी तीन महीने कंप्लीट नहीं हुए हैं, उनको ये जो डेडलाइन बनाई है गवर्नमेंट ने इंडिया में सितंबर एंड की, वो इससे एग्जाम्प्टेड है। तो ये थे हमारे आज के 10 ऐसे टॉपिक जिसे अपने माइंड में रख के हम अपने बच्चों को इस third wave of corona virus, जिसे कि डेल्टा प्लस वेरिएंट भी कहा जा रहा है, इससे बचा सकते हैं। इसके अलावा मैं स्टिल ये बोलूँगी कि अपने बच्चे को हाइड्रेटेड रखिए, उन्हें उन्हें पॉजिटिव इन्वायरमेंट दीजिए, उनके साथ एटलीस्ट एक दिन में एक घंटे से दो घंटे अगर आप जितना ज़्यादा उनके साथ टाइम स्पेंड कर सके विदाउट एनी स्क्रीन टाइम, आप उनके साथ जितनी ज़्यादा फिजिकल एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व हो सकेंगे, आप उतना ही बच्चे के mentally as well as physical health को स्ट्रांग बनाएंगे। तो स्टे सेफ, स्टे हेल्दी, मिलते हैं जल्दी ही नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को ऐसे ही लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करते रहिएगा। हम ऐसे ही मोर हेल्पफुल informative videos लेके आपके साथ आते रहेंगे। इसी के साथ टेक केयर, बाय।